नमस्कार, Vaad Vivaad कार्यक्रम में एक बार पुनः आप सभी दर्शकों का हम बहुत बहुत स्वागत करते हैं। आज हम इस प्रोग्राम में बात करेंगे फिलोसॉफी एवं कल्चर पर, यानी दर्शन और संस्कृति पर। और ये खुशी की बात है, आज हमारे साथ एक ऐसे नौजवान हैं जो मेडिकल स्टूडेंट हैं और जिनका नाम है Ravish Jugun. आपका बहुत बहुत स्वागत करते हैं इस प्रोग्राम में।
नमस्ते जी।
हाँ, तो रविश जी, जैसे आप जो हैं एक मेडिकल स्टूडेंट हैं, तो आपका फिलोसॉफी और संस्कृति के साथ जुड़ाव कैसे?
तो पहली बात फिलो अ, पहली बात जो है मैं मेडिकल स्टूडेंट हूँ, वो मेरा अ, काम है और वो मुझे रोज़ी रोटी देगा देगी।
हम्म,
पर जो संस्कृति है वो मुझे अपने जो जड़ से जुड़ाता है और जो लोक संस्कृति है वो तो प्रेरणा मिली है दादी दादा से, जो हमारी एक्सटेंडेड फैमिली था उसमें तो बहुत ही बढ़ावा भी मिला कि जानो अपनी संस्कृति को, जानो अपने जड़ों को और जुड़ो उनसे।
हम्म, हम्म, हम्म,
क्योंकि एक तो राष्ट्रीयता की भावना है जो हम मॉरिशन हैं, गर्व से कहते हैं कि हम मॉरिशन हैं, पर जो हमारी पहचान है, एक कल्चरल जो पहचान बोलते हैं, सांस्कृतिक पहचान, वो अगर मिट जाए, वो अगर छूट जाए तो हम आगे जाकर प्रगति की ओर बढ़ भी नहीं पाएंगे, क्योंकि हमारी खुद की एक पहचान भी नहीं होगी। तो लोक संस्कृति और जो संस्कृति बोलते हैं उससे जुड़ना और आगे बढ़ाना, आधुनिकता तो अ, उसकी अलग जगह है, आधुनिकता के साथ हमको आगे भी बढ़ना है पर अपनी जड़ों से जुड़ना भी है। उससे क्या होता है कि जीवन में एक बैलेंस होता है और प्रगति की ओर बढ़ते ही जाते हैं।
हम्म, हम्म। तो लोक संस्कृति का जैसे मॉरिशस में अ, बहुत भारी स्थान है, इसको अ, जैसे आगे बढ़ाने के लिए बहुत कार्य किए जाते हैं। तो आप एक नौजवान हो, आपके विचार से अ, क्या समझते हैं जब हम इस लोक संस्कृति के बारे में बात करते हैं, क्या विचार है आपका?
तो लोक संस्कृति ये दो शब्द से बना है, जैसे आप देख रहे हैं लोक और संस्कृति।
हम्म, हम्म,
लोक क्या है? लोक का मतलब है जो आम जनता है और संस्कृति का मतलब है जैसे कल्चर जो आप कर रहे हैं अपने दैनिक जीवन में।
हम्म, हम्म, हम्म,
तो लोक संस्कृति पर एक ऐसा भी प्रश्न आता है कि लोक संस्कृति आगे आया है या शास्त्र आगे आया है।
हम्म,
अब इसको देखें तो लोक तो आम आम समाज है और शास्त्र वो टेक्निकल है जो अ, उसको एक ढांचे में डाला गया है।
हम्म,
तो अगर इस इस दृष्टिकोण से देखें तो आपको लगेगा कि लोक संस्कृति पहले आया है क्योंकि आम जनता है, फिर उसको टेक्निकलाइज करके, मैकेनाइज करके, उसको एक ढांचे में डालकर उसको अ, दर्शाया गया है। पर अगर एक और रूप, एक और दृष्टिकोण से देखेंगे शास्त्र, तो शास्त्र मैकेनिक है। जो विद्वान है वो शास्त्र समझेंगे और जो आम जनता है, जो लेमैन है, वो शास्त्र उतना समझे समझेंगे भी नहीं। तो शास्त्र को तोड़कर लोक बना ताकि लेमैन को समझ में आए। अब लोक संस्कृति क्या है? लोक संस्कृति केवल लोकगीत से लोकगीत तक ही सीमित नहीं है। जैसे मॉरिशस में तो आजकल हम देखते हैं कि लोकगीत को बढ़ावा दिया जा रहा है और ये एक बहुत अच्छी बात है। और लोक संस्कृति का एक भाग भी है लोकगीत।
हम्म।
और लोक संस्कृति में आपको मिलेगा लोक परंपरा, जो फैमिली टू फैमिली, परिवार दर परिवार अ, दिया जाता है। और लोक परंपरा, लोक व्यंजन जो आपके घर में रोज़मर्रे में आपके घर में खाना पक रहा है, वो लोक व्यंजन लोक व्यंजन ही है। जैसे छोटा सा एग्जांपल ले सकते हैं कि अ, शादी में खाजा मिला।
हम्म।
खाजा तो एक अ, एक ऐसी मिठाई है जो सिर्फ पूर्वांचल, भारत के पूर्वांचल में मिलता है और हम हमारे पूर्वज वहाँ से आए हैं, तो ये एक लोक व्यंजन हुआ। और लोक त्योहार जैसे होली, होली में क्या गाते हैं, चौताल धमाल, तो वो एक लोक पर्व भी हुआ और शास्त्र पर्व भी हुआ। अब लोक संस्कृति क्यों बोलते हैं? क्योंकि ये एक मे, मैकेनिक नहीं है, उसमें जुड़ उसको मतलब अगर लोक संस्कृति को देखें तो वो आगे बढ़ता ही जाता है, क्योंकि वो अ, जो पचास साल पहले की अ, लोक संस्कृति थी उसको आज के समाज में ढालने के लिए आधुनिकता को अपना कर लोक संस्कृति को आगे बढ़ाए।
हम्म। हम्म। हम्म।
ये एक बहुत ही अ, मतलब गंभीर विषय है, एक बहुत ही डीप विषय है जैसे बोलते हैं।
हम्म। हम्म। यानी जड़ जड़ से जुड़ना, जड़ हाँ।
और लोग जड़ से, हाँ।
तो आप जैसे एक नौजवान हैं, हम देख रहे हैं कि आपको इसके प्रति अ, कैसे कहेंगे काफ़ी दिलचस्पी है, आपने बहुत रिसर्च भी किया है इस पर।
हाँ।
हाँ, तो आपके अंदर एक अलग सी भावना है, जैसे दिख रहा है वो भक्ति की भावना, तो आपके लिए ये क्या है, देशभक्ति की भावना क्या है?
हाँ। तो देशभक्ति एक मतलब एक जैसे आप बोल सकते हैं कि भाव, जैसे आपने बोला भावना, तो भावना है वो from person to person differ कर डिफर करता है।
हम्म। हम्म। हम्म।
क्यों बोल रहा हूँ? क्योंकि मेरी समझ मतलब जो मैं सोचता हूँ, वो ऐसा नहीं है कि दूसरा जन भी सोचे वैसे ही।
हम्म।
पर जो भावना है, जो देश के प्रति जो भक्ति है, जो समर्पण की भावना है देश के प्रति, उसको लेकर देश के प्रति कुछ कर दिखाना और केवल कर दिखाना नहीं, देश की प्रगति में आप अपना योगदान कैसे दे रहे हैं, मतलब वो अलग अलग चीज़ है, अलग तरह से आप योगदान दे सकते हैं।
हम्म। हम्म।
जैसे कि आप ले लीजिए आईटी की आईटी की सेक्टर में अगर कोई काम कर रहे हैं तो देश के प्रगति में वो अपना योगदान दे रहे हैं।
हम्म।
जैसे मेडिकल की अ, जो चिकित्सा के क्षेत्र में आप देख रहे हैं, वो भी देश के प्रति, देश के नागरिकों के प्रति वो अपना अ अ, देशभक्ति दिखा रहा है।
हम्म।
जैसे आप पुलिस भी देख सकते हैं, जो वो भी अ, देश के कानून कायम करने के लिए वो भी अपना देशभक्ति दिखा रहा है। तो आजकल हम देख रहे हैं कि नौजवानों में ये थोड़ा कम होता जा रहा है।
क्यों?
ये क्यों? ये भी एक प्रश्न है क्यों? तो ऐसी बात है कि नौजवान ऐसे सोचते हैं कि देशभक्ति तो हम तो बहुत जवान हैं इसके लिए, देशभक्ति सिर्फ़ बुज़ुर्गों के लिए नहीं है।
हम्म।
ये नहीं है। आपकी माता ने आपको जन्म दिया है, आपकी माता ने आपको यहाँ मतलब इस देश में अ, पाल रहे हैं, बढ़ा रहे हैं। उस देश के प्रति और उस माता के प्रति आपकी एक ज़िम्मेदारी है। और ये एक संस्कृत की एक अ, एक एक पंक्ति है कि जननीश्च जन्मभूमि स्वर्गादपि गरीयसी। इसका कहना है कि जो आपकी माता है, जो आपकी जननी है और जो आपकी जो देश है, उनके चरण मतलब इसके चरण में आपको स्वर्ग प्राप्त होगा। जैसे इंग्लिश में बोलते हैं green is there is grass is not greener outside.
हम्म।
So वैसा ही है कि आपके देश में ही आपको समृद्धि प्राप्त होगी, आपके देश में ही आपको जो पीस है, मेंटल पीस है, यहीं पर ही मिलेगी। आप चाहे कहीं पर भी जाए, पर आप हमेशा बोलेंगे कि आप गर्व से आप मॉरिशन हो।
हम्म। हम्म।
हमारी चौरंगा झंडा, वो उसके प्रति हमारी जो जो गहरी भावना है, जो राष्ट्रीयता है, वो उभर कर आती है। और लोक संस्कृति को इससे मैं कैसे जुड़ जोड़ रहा हूँ, वो ऐसे है कि मेरी दादी गाती थी, पुतवा को देबो मैं देसवा की सेवा में देसवा की सेवा में हो, ए ललना बार हुई है, देसवा के काम यही है, जीवन हमार सफल हुई है हो।
हम्म।
इसका मतलब क्या है? आप देख रहे हैं कि एक माता अपने पुत्र को के पुत्र के जन्म पर ये सोहर गा रही है कि मैं अपने जो संतान को मैं अपने देश के मतलब सेवा में दूंगी, अगर वो देश के सेवा में काम आएगा तभी मेरा जीवन सफल होगा। और यह केवल एक गीत ही नहीं है, एक भावना ही है, इसमें राष्ट्रीयता भी है, ममता भी है और जो करुण रस है और वीर रस से भी भरपूर है।
हुँ। हुँ।
तो आजकल हम बोलते हैं नारी सशक्तिकरण, पर आप इस गीत में क्या क्या महसूस कर रहे हैं?
हुँ।
वीर्यता, उस नारी जो उस नारी में वीर रस भी है और करुण रस में भी है।
हुँ।
वो सशक्त नारी थी जो बोल पा रही है कि मैं स्वयं अपने बेटे को देश की सेवा में दे दे सकूँगी ताकि मेरा जीवन सफल हो जाए।
हुँ। तो आप आपका जिस तरह से आप बात कर रहे हैं, आप अपने देश के प्रति काफ़ी हद तक समर्पित हैं।
हाँ।
हाँ, तो आप हमें ये बताएँ कि अ, आपने अपनी पढ़ाई जो है मेडिकल क्षेत्र में करी है।
हाँ।
और फ़िलॉसफ़ी तथा संस्कृति के प्रति आपका इस तरह से झुकाव, इस तरह से कैसे कहेंगे एक दिलचस्पी है, ये कहाँ से शुरू हुआ और क्यों?
तो एक तो छोटे से दादी के साथ लगाव था, तो दादी ने बहुत कुछ मतलब दादी गाती थी, मेरी दादी खुद जैसे वो गिटारिन बोलते हैं ना, तो दादी गिटारिन थी और दादा भी वो तब अ, वो हारमोनियम बजाते थे और खुद गाते थे।
हुँ। हुँ।
पापा भी तबला प्लेयर हैं और मम्मी गाती हैं।
हुँ।
तो एक तो ऐसी माहौल थी घर में कि हम सीख सकें और मैं ऐसा था कि दिमाग में हमेशा प्रश्न होता था, जो क्यूरियसनेस होती है ना, कुछ सीखने की, उसको केवल मैकेनाइज़्ड वे से मतलब उसको ना ले कि आपने सुना जो आजकल बहुत हो भी रहा है कि लोग गीत तो सीख रहे हैं, पर उस गीत में जो छिपी भावना है, जो छिपी उसमें एक अ, जैसे मिसाज बोलते हैं, उसमें एक अ, एक रस है, उसको सीख नहीं रहे हैं।
हुँ। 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 हुँ।
केवल मैकेनिक तरीके से वो सीख रहे हैं कि ये गीत है, इसमें गाएँ, उसमें गाएँ, इसको सीखें, इस इसको ना सीखें।
हुँ।
पर छोटे से मेरा जो दिमाग में था कि हाँ, अगर ये कर रहे हैं तो स- जो जिज्ञासा थी, क्यों कर रहे हैं और प्रश्न पूछने की, वो आजकल वो वो ही उसी कारण मैं यहाँ पर हूँ और जिज्ञासा एक बहुत ही अच्छी चीज़ है, जो नौजवान में आज हैं।
हुँ। हुँ। हुँ।
नौजवान लोग पूछते हैं और बड़ों की भी ज़िम्मेदारी होती है कि समझाए अपने बच्चों को कि ये क्यों कर रहे हैं, ये लोक परंपरा क्यों कर रहे हैं, इस लोकगीत में क्या है?
हुँ।
इसीलिए मैंने दर्शन अ, दर्शन जो आप फ़िलॉसफ़ी बोल रहे हैं, उसको मतलब चुना मैंने कि दर्शन फ़िलॉसफ़ी है, क्यों है?
हुँ। हुँ।
ताकि सवाल उठे और हमें कुछ सीखने का भी मौका मिले। तो ये जिज्ञासा ही और जो दादी के प्रति प्रेम था, उस प्रेम की भावना और जिज्ञासा की भावना से मैं मेरी दिलचस्पी बढ़ी लोक संस्कृति की ओर।
हुँ। हुँ। तो अ, जैसे आप बता रही हैं कि अ, आप तो बहुत खुशहाल हैं, आप अ, ऐसे माहौल से आए हैं जहाँ पर लोक संस्कृति के साथ आपके परिवार जुड़े हैं। लेकिन बहुत कम ऐसे नौजवान हैं जिनको ये मौका नहीं मिला है, तो उनके लिए आपका कोई ऐसा संदेश है?
उनके लिए तो ये संदेश है कि हमें सीमित नहीं मतलब अपने दिमाग को स- केवल सीमित नहीं रखनी चाहिए किताबों मतलब किताब से, ऐसे नहीं।
हुँ।
जो हमारी दादियों ने सीखा है, वो श्रवण से सीखते थे।
हुँ।
श्रवण से और देखकर मतलब कान और आँख दोनों खुली रखनी चाहिए।
हुँ।
हमें म- मेरी दादी हमेशा बोलती बोलती थी, अपन कान हमेशा अ, मतलब खुला रखिए ताकि जितना चीज़ बा ना तू सुन के तू सीख सीखे पइबे।
हुँ। हुँ। हुँ।
त ये जो स- लोक संस्कृति है, वो ना तो पुस्तक में मिलेगी आपको, आपको अपनी कान और आँख दोनों खुली रखनी चाहिए क्योंकि आप कहीं पर गए, कोई दादी कुछ गा रही है या तो कुछ पका रही है, पकाना देख लेते हैं।
हुँ। हुँ। हुँ।
अगर आप अपने अपने एक दोस्त के यहाँ गए, तो दोस्त की मम्मी कुछ पका रही है, तो वो एक लोक व्यंजन भी हो सकता है, आपने देख लिया, तो आपने ग्रास्प भी कर लिया।
हुँ।
आप पूछ भी सकते हैं कि ये कैसे पका रहे हैं।
हुँ।
आप एक गीत सुने कि हाँ, कहीं पर गए एक पूजा में या एक शादी में, वो गीत आपने सुना, उसको श्रवण कर लिया। आजकल आधुनिकता भी है, फ़ोन भी है, फ़ोन में आप रिकॉर्ड भी कर सकते हैं या तो यूट्यूब में यूट्यूब में भी अनेकानेक साधन हैं आज सीखने के लिए।
हुँ। हुँ। हुँ।
और ये आजकल का एक ऐसा हमारी अ, जो कैसे बोलते हैं उसको, जो जो आधुनिकता के साथ हमको सीखना चाहिए।
हुँ।
क्योंकि आजकल फ़ोन है, फ़ोन में बहुत कुछ है।
हुँ।
केवल ये नहीं है कि आप फ़ेसबुक चलाएँ, फ़ेसबुक भी चलाएँ और यूट्यूब में अगर कुछ समय मिले तो अपने लोक संस्कृति, लोक भाषा में कुछ देखें भी, तब जाकर आप सीख पाएँगे।
हुँ। हुँ।
और श्रवण जैसे मैंने बोला, वो एक बहुत ही अ, बहुत ही इम्पोर्टेंट जैसे बोलते हैं, बहुत ही इम्पोर्टेंट अ अ, टूल है सीखने के लिए।
हुँ। हम्म।
क्योंकि जैसे आप देखिए लोकगीत लोकगीत आजकल बहुत प्रचलित है। तो लोकगीत आप लोकगीत सुन रहे हैं और भाषा भी कई हद तक आपको मतलब मतलब आप सुन रहे हैं कुछ-कुछ शब्द आपको समझ में ना आए।
कुछ मिलावट है।
कुछ मिलावट है।
हाँ।
तो आप दादी या किसी से पूछ सकते हैं या आप तो बाहर हैं, तो इस शब्द का मतलब क्या है? जैसे कि अ, कुछ गीत लोक लोकगीतों में ये है कि एक गीत है कि मेरी दादी गाती थी, मैंने ही पूछा था उनसे। निमिया करवाही निमिया शीतला बेयारवा हो, ताही तरे बैसलन हो देवी मैया निमिया यहार करे।
हम्म।
इसका मतलब क्या है? निमिया करवाही निमिया, निमी निमिया के शीतला बेयार। शीतला शब्द मैं तो मैंने हिंदी पढ़ी है, मैं हिंदी पढ़ा हूँ।
हम्म।
तो हिंदी में शीतल शब्द, तो वो शीतला बेयार, तो मैं सोच रहा हूँ बेयार का मतलब क्या है?
हम्म। हम्म।
दादी बोल रही है कि पवन, जो हवा है उसको बेयार बोलते हैं।
हम्म।
तो जो शीत जो नीम की पेड़ है ना, उसमें बहुत शीतलता भी प्राप्त है और देवी को क्यों समर्पित है?
हम्म।
एक तो शीतला देवी, वो धर्म की मतलब धर्म धर्म से भी आप जुड़ सकते हैं।
हम्म। हम्म।
तो एक तो शीतला देवी है और शीतला देवी क्या करती है? आप धर्म के मतलब दृष्टिकोण से देखें तो वो अ, जो डिजीजेस है, एक तो मेडिकल में भी घुस गए, डिजीजेस क्यों करती है?
हम्म। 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 हाँ।
तो उसको लेकर आप अगर अगर उस उस दर्शन को आप समझे, क्या है कि नीम नीम जो पेड़ है ना, उसमें बहुत चिकित्सा में बहुत प्रयोग किया जाता है और डिजीजेस स्किन डिजीजेस के लिए वो बहुत प्रयोग में आता है और उस अ, जो भी घाव होता है उसको मरहम अ, नीम की मतलब जो पत्ती होती है उसको पेस्ट लगाकर लगा देते हैं और वो मरहम का काम करता है।
हम्म। हाँ। हम्म। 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 हाँ।
तो एक तो इस लोकगीत में आपको क्या मिला?
हम्म।
एक तो धर्म के बारे में कुछ अ, समझ में आया, दूसरी है शब्द का भी मतलब आपको ज्ञान हुआ और चिकित्सा में भी आपको ज्ञान हुआ।
हम्म, बिल्कुल, हाँ।
तो भरपूर है, लोक संस्कृति में सब जैसे आप बोले ना कि भंडार है और समुद्र में आप अप- अगर आपने एक बूँद भी निकाल लिया ना, तो समुद्र का कुछ नहीं होगा।
हाँ। हाँ। कभी खाली नहीं होगा।
तो हमें सीखना चाहिए।
हाँ, हाँ, यानी जो है जड़ से ही आप यहाँ हैं।
हाँ।
हाँ। हमें बताएं कि अभी जैसे आप एक नौजवान हैं, और अभी हम लोगों ने देखा कि अ, बजट भी प्रस्तुत किया गया, नौजवानों के लिए भी काफ़ी कुछ दिलचस्प अ, कैसे कहेंगे कदम उठाए गए हैं। तो आप मेडिकल स्टूडेंट हैं, तो आप हमें बताएं आपके हिसाब से आप लोगों के लिए क्या अच्छा लगा?
तो एक तो जो नौजवान के लिए अ, अभी हम देखें कि 15,000 जो बेस सैलरी है, वो बढ़ा दी गई मतलब 15,000 तक।
हुँ। हुँ।
तो वो एक इंसेंटिव जैसे बोलते हैं, नौजवान के लिए वो एक प्रोत्साहना भी है कि वो अपने देश में रहे, देश में काम करे क्योंकि सैलरी भी मिल रही है। आजकल तो हम देख रहे हैं कि सब जितना भी चीज़ है वो जितना भी आप प्रयोग करते हैं घर में, उनका दाम भी बढ़ गया है। तो एक तो इंसेंटिव मिला कि हाँ, सैलरी बढ़ी और हम देश में ही रहकर देश में ही काम करेंगे, ये प्रोत्साहना है।
हुँ।
और दूसरी ये चीज़ है कि जो 18 साल के बच्चों को अभी जो मिल रहा है 20,000 वो गवर्नमेंट की ओर से एक बहुत अच्छी जो हम बोल सकते हैं कि इंसेंटिव भी है उनको और रिस्पॉन्सिबिलिटी भी डाल रहे हैं उस उस बच्चे जो अभी तरुणावस्था से को छोड़ छोड़कर वो जा रहे हैं एडल्टहुड एडल्ट एडल्टहुड की ओर।
हुँ, हुँ। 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 हुँ।
तो उसमें उसको ये ज़िम्मेदारी की भावना समझा समझा रहे हैं और दे भी रहे हैं कि अब तुम तुम्हें 20,000 दिया जा रहा है, अब तुम इस 20,000 का क्या करोगे, किस तरह प्रयोग करोगे, ये तुम पर निर्भर है।
हुँ। हुँ।
और डिस्क्रिमिनेटिंग जो पावर है ना, वो उस बच्चे में खुद ब खुद आएगी और रिस्पॉन्सिबिलिटी की भावना भी आएगी।
हुँ। हुँ। हमने देशभक्ति की बात की, दर्शन की बात की, लोक संस्कृति की बात की, नौजवानों अ, के जो विचार हैं उन सब पे बात की, बजट पे भी हमने बात की, विचार क्या हैं। आपका क्या विचार है देश के प्रति अ, जिसे आप ही कह रहे हैं कि हमें देश छोड़कर नहीं जाना चाहिए, आप मेडिकल की पढ़ाई भी कर रहे हैं, तो अपने देश के प्रति आपका लग रहा है कि समर्पण है।
हाँ।
हाँ, आपकी जो अ अ, जो भावी विचार है, क्या करना चाहते हैं आप अपने देश के लिए?
तो एक तो जो मेन टॉपिक है आज का, वो है लोक संस्कृति।
हुँ। हुँ।
तो लोक संस्कृति के मतलब उसको समझकर मैं उस पर आकर मैं बोल रहा हूँ देश के प्रति क्या करें।
हुँ।
तो जो लोक संस्कृति में जो हम सीख सकते हैं कि एक तो लोक संस्कृति में आध्यात्म भी सीखते हैं, धा धर्म के बारे में भी सीखते हैं, विज्ञान के बारे में भी सीखते हैं और राजनीति, इतिहास, साहित्य, भूगोल सब के बारे में ज्ञान मिलता है।
हुँ। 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 हुँ।
उस ज्ञान को को मतलब अपने जीवन में उतार कर देश के लिए कुछ कर दिखाए। देश के लिए मतलब वो समर्पण की भावना को जगाए और जो देश के प्रति है मतलब जो देश के प्रति आपकी भावना, भक्ति है, उसको जगाए और देश के प्रति कुछ कर दिखाए।
हम्म।
और मेरी जो अ, जो लक्ष्य है, लोक संस्कृति को लेकर है कि मैं लोगों तक जो दर्शन है, जो लोक संस्कृति का दर्शन है, उसको पहुँचाऊँ, उसको मतलब दर्शाऊँ और लोग तक वो पहुँचे कि क्या है।
हम्म। हम्म।
और आखिरी में मैं तो ये एक एक एग्ज़ाम्पल ले ही सकता हूँ कि एक गीत है जो मैंने सुना है हाल ही में और उसको ग्रास्प भी किया है।
हम्म। हम्म। हम्म।
उस गीत में है, पहले मगन सीता मांगेला चौका पुरावेला, सीता मांगेला नैहर जनकपुर ससुराय अवधपुर हो। तो इस गीत में जो जो दुल्हन है ना सीता है और सीता को एक ऐसी दुल्हन के रूप में दर्शाया गया है, एक ऐसी नारी के रूप में दर्शाया गया है, वो सशक्त थी।
हम्म। हम्म।
वो अपने परिवार से भी प्रेम करती थी और जो रिस्पेक्ट की भावना थी, वो भी था और खुद डिसाइड करने के लिए वो सक्षम थी क्योंकि सीता ने स्वयंवर किया।
हम्म। हम्म।
उसने खुद अपनी वर अपने वर को चुना, तो वो सशक्त नारी थी।
हम्म।
और इस गीत में अनेकानेक आप देख सकते हैं कि उसमें भौगोल भौगोलिक अ, जो तत्व है कैसे आती है?
हम्म।
सीता मांगेला नैहर नैहर जनकपुर, आज जनकपुर भारत में है, पर हम ये गीत कहाँ गा रहे हैं?
हम्म। हम्म।
मॉरिशस में।
हम्म।
तो जनकपुर वो मिथिला में है और नेपाल में है और अवधपुर का है, वो भारत में है।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो भौगोलिक रूप मतलब जो दृष्टिकोण है आपको मिल गया।
हम्म। हम्म।
और आखिरी में जो आध्यात्म है, जो ओ जो इस गीत में आप देख सकते हैं कि आखिरी जो पंक्ति है इस गीत के, उस पर अ, उस पर ये सीता बोलती है कि सहली में एकादश दुआदश अवरुति सरदस हो, सी विधि से रहिला एतवार हो, राम बर पाइला हो। तो इसमें आध्यात्म भी है, व्रत के बारे में भी दिया गया है।
हम्म।
एकादशी, दो द्वादशी दुआदशी जैसे भोजपुरी में, तेसरदशी, सहली मतलब उसने व्रत भी किया, द्वादशी, एकादशी और अ, त्रयोदशी का।
हम्म।
और इतवार, आजकल तो ये सुनने में भी ना आता इतवार क्या है?
हम्म। हम्म।
संडे, जैसे रविवार वो इतवार होता है।
हम्म। हम्म।
तो इतवार का व्रत मतलब सूर्य को मतलब मनाने का। और इस इस इसमें भी होता का इस गीत में भी होता है कि कार्तिक मास नहाइला सूरज मनाइला हो। तो सूरज जो नेचर वर्शिप है ना, अपने नेचर जो आज पर्यावरण दिवस है, इस पर भी बात कर सकते हैं कि उस गीत में ऐसा भी है कि आप मतलब नेचर को वर्शिप कर रहे हैं, प्रदूषण ना करें, नेचर भगवान है।
हम्म। हम्म। हम्म।
जो हमारी जो अ, जो जो नेचर है वो माँ के समान है। उसको मतलब आप नतमस्तक होकर सूरज भगवान को आप नतमस्तक होकर क्योंकि वो जीवन प्रदा मतलब जीवन प्रदान करते हैं।
हम्म।
तो इसमें ये भी भावना है। और आखिरी में जो चिन्ह है इस इस गाने का तुलसीदास बलुयास च राम के चरण चितलाय। इसमें आपको पता भी चलता है मतलब जो लिटरेचर वाइज किसने लिखा है ये गीत?
हम्म।
तुलसीदास जी ने लिखा था ये गीत, मतलब उस समय का है और आज भी आप उसको मतलब प्रयोग में ला सकते हैं।
हम्म।
आज के समाज में भी वो मतलब वो प्रेजेंट डे में भी अप्लाइड अप्लाइड कर सकते हैं। Present day to day life में भी अप्लाइड कर सकते हैं।
hmm.
पहले भी नारी सशक्त थी, आज भी नारी सशक्त है।
हम्म।
पहले भी हम मतलब ब- जो नेचर वर्शिप बोलते हैं वो भी करते थे।
हम्म।
आज भी बहुत प्रोत्साहना है कि आप मतलब नेचर को बचाएं। जैसे बेटी बेटी पढ़ाए और जैसे बोलते हैं ना मराठी मराठी में एक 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 पंक्ति है कि अ, मुर्गी शिकली मुलगी शिकली आणि प्रगति झाली।
आगे बढ़े, हाँ, आगे बढ़। हम्म।
जो है कि आप अपनी बेटी को भी सिखाएं तभी जाकर प्रगति होगा। तो ये तो हमारे शास्त्र, हमारे लोक संस्कृति में मतलब हैं, सिर्फ हमें उसको मतलब उसमें धूल लगी है, उस धूल को निकालें ताकि आप बहुत कुछ सीख सके।
हाँ। हाँ, तो रवीश जी आपके साथ बात करके बहुत अच्छा लगा। हम आपको यही अ, शुभकामनाएं देते हैं कि आपकी जो बुद्धिमत्ता है अ, वो आपकी जो ज्ञान है वो और बढ़े और लोगों तक पहुंचाएं और भविष्य में आप बहुत सफलता प्राप्त करें। तो आपको बहुत-बहुत धन्यवाद देते हैं हमें हमारे साथ इस प्रोग्राम में भाग लेने के लिए। नमस्कार।
धन्यवाद।
जी हाँ, Vaad Vivaad कार्यक्रम की इस कड़ी को हम यहीं पे विराम देते हैं और हमारे साथ आज Ravish Jugun जी थे जो एक मेडिकल स्टूडेंट हैं और उनके साथ दर्शन तथा संस्कृति के बारे में हमने काफ़ी कुछ जानकारियाँ प्राप्त की। तो हम इस प्रोग्राम को यहीं पे विराम देते हैं। एक अन्य कार्यक्रम के साथ आप दर्शकों के साथ मुलाकात करेंगे। अभी के लिए हमें और हमारी पूरी टीम को आज्ञा दीजिए। नमस्कार।